क्वेश्चन नंबर सिक्स है, two train start from station A and B and travel towards each other at speed of 50 kilometre per hour and 60 kilometre per hour respectively. आपको दो ट्रेन दे रखी हैं, एक जो ट्रेन है वो आपकी स्टेशन ए से स्टार्ट होती है और जो दूसरी ट्रेन है वो स्टेशन बी से स्टार्ट होती है। दो स्टेशन है, एक ए स्टेशन है, एक बी स्टेशन है, और दो ट्रेन्स वहाँ से स्टार्ट होती हैं टुवर्ड्स ईच अदर, एक दूसरे की तरफ, ठीक है, ऑपोजिट डायरेक्शन में स्टार्ट होती हैं। पहली की स्पीड दे रखी है 50 किलोमीटर पर आवर, पहली ट्रेन है जो 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है और दूसरी की स्पीड है 60 kilometre per hour. Okay, at the time of their meeting, जब ये दोनों ट्रेनें मिलती हैं, the second train has travelled 120 kilometre more than the first. ये पाया जाता है कि जो सेकंड ट्रेन है वो पहली ट्रेन के मुकाबले 120 किलोमीटर ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करती है। The distance between A and B is, आपको ए और बी के बीच का जो दूरी है वो पूछी हुई है, ठीक है। डिस्टेंस बना लेता हूँ, सपोज करो इन दोनों ट्रेनों के बीच में ये डिस्टेंस है, ठीक है, आपने ये डिस्टेंस निकालना है इन दोनों ट्रेनों के जो बीच में है, ये पूछा है। ओके, और आपको बोला गया जब ये दोनों ट्रेनें मिलती हैं, सपोज करो ये कहाँ, यहाँ पे कहीं पे मिल गई दोनों, ये यहाँ पे ये पहली ट्रेन है और ये दूसरी ट्रेन, यहाँ पे दोनों ट्रेन सपोज करो मिली इस वाले पॉइंट पे, ठीक है। तो ये पाया गया कि जो दूसरी वाली ट्रेन है वो पहली वाली ट्रेन के मुकाबले 120 किलोमीटर ज़्यादा ट्रैवल, डिस्टेंस ट्रैवल करती है। मैं सपोज कर लेता हूँ पहली वाली ट्रेन ने x, x kilometre distance travel किया, ठीक है, जब वो मिली स्टार्टिंग ए, ए स्टेशन से, जब वो सेकंड वाली ट्रेन से यहाँ पे मिली तो कितना ट्रैवल डिस्टेंस किया ए ने, एक्स किलोमीटर। तो जो बी स्टेशन से ट्रेन चली है वो x plus one twenty kilometre distance travel करेगी, क्योंकि बोला है जो दूसरी ट्रेन है वो पहली ट्रेन के मुकाबले 120 किलोमीटर ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करती है, ठीक है। अब एक बात और बताओ, ये दोनों ट्रेनें हैं जो दोनों चली हैं ए और बी स्टेशन से इकट्ठी चली हैं और यहाँ पे मिली हैं, तो दोनों ट्रेनें सेम टाइम के लिए चली होंगी, ठीक है। एक की स्पीड कम है, एक की स्पीड ज़्यादा है, इसलिए इनके जो डिस्टेंस है उसमें फ़र्क आ गया, अंतर आ गया है, लेकिन दोनों ट्रेन चली दोनों सेम टाइम के लिए हैं। मीन जितने टाइम के लिए पहली ट्रेन चली है ए, उतने ही टाइम के लिए बी ट्रेन चली है। दोनों ने टाइम जो लिया है यहाँ पे मिली है जब जाकर, तो दोनों ने सेम टाइम ट्रैवल करके आई हैं। तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। यहाँ पे मैंने टाइम का फॉर्मूला लगा दिया, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। यहाँ पे distance travel by A and speed of A, यहाँ पे distance travel by B upon speed of B. Distance travel by A कितना है, मीन्स ए स्टेशन से जो ट्रेन चली है उसने कितना ट्रैवल किया है, एक्स किलोमीटर, ठीक है, और स्पीड कितनी है उसकी, 50 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और जो बी स्टेशन से ट्रेन चलकर आई है, उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है? एक्स प्लस वन ट्वेंटी और स्पीड कितनी है उसकी? सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे इन दोनों को एक इक्वेशन बन गई, इनको सॉल्व कर लो, सिक्स को इधर भेजो, फाइव को इधर भेजो, तो कितना बना? सिक्स एक्स, इधर क्या बना? Five into x plus one twenty, ठीक है। तो six x equal to five को मल्टीप्लाई करो एक्स से, कितना आया? फाइव एक्स, और फाइव को मल्टीप्लाई करो वन ट्वेंटी से, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, ये आ गया सिक्स हंड्रेड। तो एक्स को इधर सिक्स एक्स में से फाइव एक्स माइनस करो, six x minus five x equal to six hundred, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? सिक्स हंड्रेड। मीन्स जो डिस्टेंस है, जो ए ट्रेन ने, जो ए स्टेशन से ट्रेन चली है, उसने यहाँ तक कितना डिस्टेंस travel किया है? सिक्स हंड्रेड। ये डिस्टेंस आपको सिक्स हंड्रेड पता लग गया, पर आपको तो पूरा डिस्टेंस पूछा है ए और बी के बीच में, मीन्स ये पूरा डिस्टेंस, ये सिक्स हंड्रेड है, तो ये कितना होगा? Six hundred plus one twenty, ये कितना होगा? सेवन ट्वेंटी। समझे नहीं समझे? क्योंकि इसका ये वाला डिस्टेंस एक सौ बीस ज़्यादा है, अगर ये छः सौ है तो सात सौ बीस होगा, छः सौ में एक सौ बीस डालो तो टोटल डिस्टेंस कितना बन गया? Six hundred plus seven twenty, कितना बना? वन थ्री टू ज़ीरो, तेरह सौ बीस। तो इसका आंसर क्या आएगा? थर्ड ऑप्शन आएगा तेरह सौ बीस किलोमीटर, क्योंकि जो डिस्टेंस है दोनों के बीच में वो कितना है? एक्स ये है और x, x plus one twenty ये है, तो एक्स की वैल्यू सिक्स हंड्रेड आई और एक्स प्लस वन ट्वेंटी कितना बनता है? सेवन ट्वेंटी। तो इनको ऐड करोगे तो कितना आएगा? तेरह सौ बीस किलोमीटर। थर्ड ऑप्शन इसका आंसर है।